लाल सांगर रूट पर बड़ी कंपनियों ने ऑपरेशन रोका। एनबीटी न्यूजडेस्क। यमन के हुती विद्रोहियों ने लाल सागर में कमर्शियल जहाजों को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। इससे दुनिया की कई बड़ी कंपनियों ने फिलहाल उस रूट पर अपना ऑपरेशन रोक दिया है। इन कंपनियों में MSC, CMA CGM, Hapag Toyd और Maersk आदि शामिल हैं। लाल सागर यूरोप और एशिया के बीच व्यापार का मुख्य समुद्री रास्ता है। इससे स्वेज नहर के रास्ते होने वाले कारोबार पर भी खतरा पैदा हो गया है। हूती विद्रोही अब तक तेरह जहाजों पर ड्रोन और एंटी शिप मिसाइलों से हमला कर चुके हैं। इन जहाजों को बाब अल-मंदेब में निशाना बनाया गया है। इसे लाल सागर का गेटवे हो रहे संघर्ष ने बढ़ाई भारत की चिंता कहा जाता है और यह हॉर्न ऑफ अफ्रीका और अदन की खाड़ी के बीच स्थित है। 2021 में स्वेज नहर में जहाज फंसने से भारत भी प्रभावित हुआ था। तब भारत का 200 अरब डॉलर का व्यापार इसी रास्ते होता था। भारत स्वेज नहर के रास्ते यूरोप को फूड प्रोडक्ट्स, अपैरल और इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट करता है। इस रास्ते बड़ी मात्रा में कच्चे तेल का आयात करता है। अगर संकट गहराता है तो कच्चे तेल के आयात पर असर पड़ सकता है।